हेलो फ्रेंड्स मैं जोती आपकी फ्रेंड बोल रही हूं जोती स्क्रेटिविटी से फ्रेंड्स आज मैं आपको अपना सॉपिंग हॉल दिखाऊंगी मैंने प्लांट पर्चेज किया है उसको मैं आज आपको दिखाऊंगी यह देखिए है एक look मैंने इतने plants लिये है सबसे पहले friends यह देखिए मैंने गजानिया लिया है एक orange color का solid orange color का यह गजानिया है यह देखिए इसको मैंने 40 rupees में लिया है friends यह देखिए धूप में इसके full खिल जाते है और जैसे ही दूप खतम होता है ये इसका फूल मुर्जा जाता है बंद हो जाता है ये एक sun loving plant है और ये देखिए friends ये मैंने एक purple set का pansy लिया है इसका color मुझे बहुत पसंद आया मुझे बहुत प्यार लगा friend पर्पल सेट का पैंजी इसको मैंने 25 रूपीज मिलिया है ये इसका एक बड भी आ रहा है ये देखिये फ्रेंट्स ये कितना प्यारा सा फ्लावर इसका नाम मुझे नहीं पता है फ्रेंट्स अगर आप लोग को पता हो तो इससे जरूर बताईए ये कौन सा फ्लावर है कितना प्यारा कलर है इसके बहुत सारे कलर सेट थे पर्पल और भी बहुत सारे पिंक में डीप सेट में था बहुत सारा सेट था इसका नाम मुझे बताया था नर्सरी वालों ने लेकि मुझे याद नहीं फ्रेंट्स इसे क्या बोलते हैं मैं भूल गई हूँ अगर आप में से किसी को भी पता हो तो कमेंट में जरूर बताईए इसका नाम यह देखें मैं सोची आप लोग को जरूर किसी ना किसी को पता होगा इसको 30 रूपीज में दिया है उन्होंने और ये देखिए ये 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 वैने इम्पैसन दिया है इसको मैंने धूप में रख दिया था तो इसके फूल डल हो गए है फिर मैंने इसको सेड में किया ये एक सेड लविंग प्लांट है इसको direct sunlight नहीं चाहिए इसको सेड में रखने से ये ज़्यादा अच्छा रहता है और इसकी मीट्टी में moisture maintain रहना चाहिए ये impression मुझे ये सेड अच्छा लगा मेरे पास एक और impression है तो मुझे ये सेड बहुत पसंद आया इसे बालसम भी बोलते हैं इन पैसन भी बोलते हैं और ये एक मैंने nastretium लिया है ये देखिए ये देखिए इस कलर का मुझे इसका red सेड का चाहिए था पर वहाँ नहीं था उनके पास खतम हो गये थे मुझे इसका leaf भी बहुत सुन्दर लगता है फ्लार तो सुन्दर होते ही है मुझे बहुत प्यारा लगता है nastretium ये मुझे 40 रुपीज में मिला है देखिए कितना सुन्दर लग रहा है देखिए मुझे बहुत पसंद है nastretium मैंने इसके saplings भी लगाई है लेकिन अभी उनमें flowering नहीं हो रही है अब इसका सीजय नार है flowering का इसलिए मैं एक खिलावा ले आई मुझे इंतजार नहीं हुआ मुझे बहुत पसंद है nastretium इसके leaf भी बहुत सारा मैंने dead heading किया है पीला पीला एकदम yellowish yellowish पुरा भरा हुआ था उनके पास तो इतना plant होता है कि वो किसका किसका dead heading करें यह देखे इस तरह से yellow leaf की हमें dead heading कर देनी चाहिए यह देखे है यह एक डाइन थस लाया है मैंने इस shade का मेरे पास इसका deep shade है मुझे यह light shade इसका पसंद आया राणी कलर का यह मुझे 30 रुपीज में मिला है friends यह देखे है डाइन थस भी काफी अच्छा रहता है और एक यह मैंने एस्टर का प्लांट लाया है यह मुझे 20 रुपीज में मिला है यह purple shade का है मुझे बहुत पसंद आया प्लांट में अभी नहीं आया है flowering और एक चीज में दिखाती है यह देखे है मैंने लिया तो एक ही प्लांट था पर इस बैग में मुझे दो प्लांट मिल गए जब मैं इसे ट्रांस्प्लांट करूँगी तो अलग अलग पॉट में लगा दूँगी तो मुझे दो प्लांट हो जाएंगे यह देख लीजिए एक बार मैंने क्या क्या लिया है एक व्यूँ यह देखे फ्रेंज आज के ब्लूम्स मैं आपको दिखाती हूं यह एक पिंक कलर का रोज बर्ड है सॉलिड कलर का है यह धीरे-धीरे खिलता है तो बहुत ब्यूटिफुल लगता है और एक यह वराइटी रोज का पिंक मैं वाइट मोजयक है थोड़ा-थोड़ा इसमें वाइट किया हूँ है सेड है ये भी मुझे बहुत प्यारा लगता है ये इसका बर्ड निकल रहा है एक ये रोज की विराइटी देखिए ये येलो कलर की है लेकिन धूप में ये औरेंज हो जाता है देखिए अंदर में जहां धूप नहीं पड़ रहा है वहां देखिए कैसे येलो है न और जहां जहां दूप है वो धीरे धीरे औरेंज हो जाता है ये एक वाइट रोज देखिए इसके फ्रेग्रेंस मुझे बहुत पसंद है इसकी खुजबू बहुत अच्छी है भीनी भीनी सी धीरे धीरे खिलते हुए बहुत ही सुन्दर लगते हैं मुझे बहुत पसंद है ये फ्रेंड्स ये ये देखिए एक वाइट स्नोबॉल क्रिशैन्थिमम और ये येलो स्नोबॉल क्रिशैन्थिमम ये ऐसा लगता है प्रतीत होता है मानो एक बुके ओफ फ्लार्स है बहुत प्यारा लगता है मुझे ये कितना सुन्दर है लगता है देखते ही रहूं इसे ये देखिए कुछ फ्लार्स कुछ सैंथिमं की मेरे गार्डन की सोभा बढ़ा रही है लगभग एक महिने से ब्लूम कर रहे हैं इसको मैंने सेड में रख दिया है ताकि इसका कलर खराब नहीं हो और इसकी सुन्दर बरकरा में पार रहे सुन्दर था और यह साल्विया यह भी काफी दिनों से किले हुए है मेरे गार्डन में एक महने तो हुई गए हैं बहुत सुन्दर लगते हैं एक जल्विगरा खिला है येलो कलर का यह दिखिये और ये वाइट पिटुनिया पर्पल पिटुनिया ये रेड पिटुनिया एक ये देखिए ये कलर पैंसी देखिए कितना प्यारा लगता है देखिए कितना प्यारा कितना सुन्दर टाइंठास ये देखिए मैरी गोल्स ये देखिए फ्रेंस इस्टालिया ये देखिए ओके फ्रेंस आसा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो अगर आपको पसंद आये तो ँसे लाइक करिएगा जेए करिए गादा करिएगा और मेरे चैनल में यदि आप नए हैं तो प्लीज प्लीज इसे सब्सक्राइब करिएगा ओके फ्रेंस बाए